हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक important concept hydride shift, methyl shift और फेनाइल शिफ्ट को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये फेनाइल शिफ्ट, हाइड्राइड शिफ्ट और मिथाइल शिफ्ट ये कहाँ पे होता है, तो ये सिर्फ और सिर्फ कार्बोकेटायन में होता है और कहीं पे हाइड्राइड शिफ्ट, मिथाइल शिफ्ट और फेनाइल शिफ्ट नहीं होता है। और इसमें देखेंगे इसका Migratory एप्टीट्यूड क्या है, ये हाइड्राइड, फेनाइल और मिथाइल में Migratory एप्टीट्यूड क्या है उसका, अगर इसको हम डिस्कस करते हैं। और ये क्यों होता है, ये होता है स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए। जो शिफ्ट होता है ये क्यों होता है, स्टेबिलिटी को गेन करने के लिए। तो ये क्या methyl shift, methyl shift, hydride shift और फेनाइल शिफ्ट, तो ये in order to gain stability of carbocation, ये कहाँ पे होता है, ये सिर्फ और सिर्फ कार्बोकेटायन में होता है। कहाँ पे होता है ये, सिर्फ और सिर्फ कार्बोकेटायन। अगर आपको कार्बोएनायन दिख रहा है वहां पे नहीं होगा, फ्री रेडिकल है वहां पे इसका हाइड्राइड शिफ्ट, फेनाइल शिफ्ट नहीं होगा। तो सिर्फ और सिर्फ कहाँ होगा, कार्बोकेटायन। अगर इंटरमीडिएट क्या है, कार्बोकेटायन, वहां पे हाइड्राइड शिफ्ट, फेनाइल शिफ्ट और मिथाइल शिफ्ट ऑब्जर्व हो सकता है कार्बोकेटायन। इस केस में इंटरमीडिएट क्या होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ कार्बोकेटायन। अब हम देखते हैं ये होता क्यों है। तो ये स्टेबिलिटी गेन करने के लिए क्या होता है, इसमें रीअरेंजमेंट होता है। ये अब वन टू हाइड्राइड शिफ्ट या वन टू मिथाइल शिफ्ट या वन टू फेनाइल शिफ्ट होता है, जिससे क्या हो, जो कार्बोकेटायन का स्टेबिलिटी क्या हो, इंक्रीज करे, उसका स्टेबिलिटी क्या हो, बेटर हो। तो कार्बोकेटायन का स्टेबिलिटी बेटर करने के लिए ये होता है। अगर हम कार्बोकेटायन का स्टेबिलिटी का बात करें तो थ्री डिग्री स्टेबिलिटी कार्बोकेटायन का, कार्बोकेटायन का स्टेबिलिटी कि सबसे ज़्यादा किसका होगा, थ्री डिग्री का। थ्री डिग्री बोलने का क्या सेंस है, थ्री डिग्री का मतलब क्या होता है, जो, जो कार्बोकेटायन, जो कार्बोकेटायन थ्री कार्बन से अटैच है तो इसको क्या बोलेंगे, थ्री डिग्री। ये डायरेक्टली कितना कार्बन से अटैच है, तो यहाँ पे थ्री कार्बन से अटैच है तो इसको क्या बोलेंगे, थ्री डिग्री कार्बोकेटायन, और इसका स्टेबिलिटी ज़्यादा होता है। उसके बाद टू डिग्री, टू डिग्री का बोलने, टू डिग्री बोलने का क्या सेंस है, डायरेक्टली टू कार्बन से अटैच है। ये कितना कार्बन से अटैच है? डायरेक्टली टू टू कार्बन से अटैच है। उसके बाद किसका स्टेबिलिटी होता है? उसके बाद होता है वन डिग्री का। जो कार्बोकेटाइन है वो कितना कार्बन से अटैच है? एक कार्बन से अटैच है। ये कार्बोकेटाइन कितना कार्बन से अटैच है? एक कार्बन से अटैच है। ज़ीरो डिग्री का मतलब क्या? जो कार्बन है वो किसी कार्बन से अटैच नहीं है, वो कार्बोकेटाइन जो है वो कोई कार्बन से अटैच नहीं है। तो क्या वन डिग्री, टू डिग्री और ज़ीरो डिग्री। तो स्टेबिलिटी का ऑर्डर सबसे ज़्यादा किसका है? कार, कौन सा कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी ज़्यादा है? तो थ्री डिग्री। अगर कहीं वन डिग्री कार्बोकेटाइन बन रहा है तो उसमें रीअरेंजमेंट होकर के क्या होता है? टू डिग्री बनता है। और भी अगर उसमें रीअरेंजमेंट पॉसिबल है तो थ्री डिग्री भी बन सकता है। अगर एक्सटेंड एक्सटेंडेड शिफ्ट हो रहा है, मतलब कि और भी वहाँ पे शिफ्टिंग हो सकता है, वो कार्बोकेटाइन बन सके, इसलिए क्या होता है? हाइड्राइड शिफ्ट होता है या फेनाइल शिफ्ट होता है। और ये होता है, ये जो शिफ्ट होता है वो एडजस्ट सिर्फ और सिर्फ एडजेसेंट पोजीशन से होता है, वन टू पोजीशन से ही होता है ये शिफ्ट। और इसीलिए बोलते हैं one two hydride shift, one two phenyl shift, one two methyl shift. तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल से अगर यहाँ तो ये एग्जाम्पल लेते हैं और इसमें हम डिस्कस करते हैं जो वन टू हाइड्राइड शिफ्ट क्या होता है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो यहाँ पे कार्बोकेटाइन जो बना है ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन है। क्या है ये? वन डिग्री कार्बोकेटाइन है। अगर ये इससे बेटर कार्बोकेटाइन यहाँ पे बनेगा तो यहाँ पे अगर इससे बेटर कार्बोकेटाइन बनेगा तो यहाँ पे वन टू हाइड्राइड शिफ्ट यहाँ पे वन टू हाइड्राइड शिफ्ट हो सकता है। तो यहाँ पे इसमें देखते हैं क्या है, यहाँ पे एच है, यहाँ पे क्या है एच, यहाँ पे क्या है एच। क्या होता है, ये जो इसका जो इलेक्ट्रॉन पेयर है, ये जो एच जो है दोनों इलेक्ट्रॉन पेयर को ले ले लेता है और ये हाइड्राइड के रूप में ये निकलता है और ये कहाँ क्या करता है, यहाँ पे अटैक करता है। इसके पास क्या होता है, पी ऑर्बिटल खाली होता है, प्लस माइनस मिलकर प्लस और यहाँ पे माइनस है, या फिर यहाँ पे ये अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट करके यहाँ पे क्या बन गया, जब दोनों इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है और दोनों इलेक्ट्रॉन ये ले करके निकला तो यहाँ पे H minus के रूप में निकला है। किस किस रूप में निकला, H minus के रूप में। तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डेवलप हुआ और यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे यहाँ पे हो गया क्या, C H three C plus और यहाँ पे सी एच थ्री। तो ये जो बेटर कार्बोकेटाइन टू डिग्री कार्बोकेटाइन बना, तो इसको क्या बोलते हैं, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। यहाँ पे क्या हुआ, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। यहाँ पे क्या हुआ, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। जो ये H जो है, H, H जो है दोनों जो ये जो सिग्मा इलेक्ट सिग्मा इलेक्ट्रॉन है, दोनों सिग्मा इलेक्ट्रॉन को ये H जो है दोनों सिग्मा इलेक्ट्रॉन को ले करके निकल गया और ये जो है से H minus के फॉर्म में निकला और ये जाके अटैक किया, किसको अटैक किया यहाँ पे, कार्बोकेटाइन को।
क्योंकि क्या है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और ये इलेक्ट्रॉन रिच है, इसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है और इसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम है। तो ये क्या करेगा, अपना जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है किसको देगा, यहाँ पे कार्बोकेटाइन जो है उसको देगा। और यहाँ पे क्या बन गया, सी एच थ्री बन गया और यहाँ पे कार्बोकेटाइन का जनरेशन हो गया। और ये इसको, इसी को क्या बोलते हैं, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। ये क्या है, वन पोजीशन है, ये क्या है, टू पोजीशन। ये इसी को क्या बोलते हैं, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट। और ये टू डिग्री कार्बोकेटाइन बना। कार्बोकेटाइन हो और इसके बगल में जो कार्बन है उसके पास क्या हो, सिर्फ और सिर्फ मिथाइल ग्रुप हो। तो यहाँ पे क्या होता है, जिस तरह हाइड्राइड आयन बना था उसी तरह यहाँ पे क्या बनता है, इसको मिथाइल शिफ्ट, इसको क्या बोल रहे हैं, मिथाइल शिफ्ट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जिस तरह हाइड्राइड आयन में ये दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर के ये एच, एच निकला था और ये एच माइनस बना था, इसी तरह ये क्या बनेगा, सी एच थ्री माइनस, और इसको क्या बोल रहे हैं, मिथाइल। ये क्या करेगा, ये इलेक्ट्रॉन रिच है, ये इलेक्ट्रॉन रिच है, कहाँ पे अटैक करेगा, ये कार्बन के पास क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल है, ये अपना इलेक्ट्रॉन यहाँ पे डोनेट करेगा, एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करके यहाँ पे क्या बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे C H two, C H two और यहाँ पे क्या होगा, सी एच थ्री। और यहाँ पे क्या बन गया, यहाँ पे, यहाँ पे सी एच थ्री था और यहाँ पे सी एच थ्री। यहाँ पे, यहाँ पे कितना डिग्री कार्बोकेटाइन, यहाँ पे कितना डिग्री कार्बोकेटाइन है, ये, ये वन डिग्री कार्बोकेटाइन बन रहा है। ये कितना डिग्री कार्बोकेटाइन बन रहा है, थ्री डिग्री। ये जो कार्बन जो अटैच है थ्री कार्बन से डायरेक्टली अटैच है, तो इसको क्या बोलेंगे, थ्री डिग्री। और थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी किसके, जिस थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी वन डिग्री से अधिक होता है, इसलिए क्या होगा यहाँ पे ये वन, वन, वन टू ये मिथाइल शिफ्ट होगा। इसमें क्या होगा, वन टू मिथाइल शिफ्ट। ये क्या है, वन टू मिथाइल शिफ्ट। अब देखते हैं फेनाइल शिफ्ट, क्या है, फेनाइल शिफ्ट को देखते हैं। तो अब फेनाइल शिफ्ट को देखते हैं हम, क्या देखते हैं फेनाइल शिफ्ट को। तो यहाँ पे फेनाइल है, फेनाइल, तो यहाँ पे तो वन टू फेनाइल शिफ्ट को हम डिस्कस करते हैं। तो, तो यहाँ पे जो कार्बोकेटाइन है उसके नेक्स्ट कार्बन में क्या है, तीन फेनाइल रिंग अटैच है। कितना फेनाइल रिंग अटैच है, तीन फेनाइल रिंग अटैच है। तो जिस तरह पहले क्या हुआ था, यहाँ पे मिथाइल शिफ्ट में क्या हुआ था, दोनों इलेक्ट्रॉन को मिथाइल में क्या हुआ था, दोनों इलेक्ट्रॉन ये ले लिया था और यहाँ पे क्या बन गया था, मिथाइल आयन करके क्या बना था, मिथाइल आयन। इस केस में भी क्या होगा, ये दोनों इलेक्ट्रॉन को अपने में ले लेगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, पी एच माइनस। ये क्या है, फेनाइल, फेनाइल बन गया, फेनाइल आयन, फेनाइल आयन बना। और ये क्या करेगा, ये अटैक करेगा कहाँ पे, ये अटैक करेगा कार्बोकेटायन में। इसके पास क्या है, वैकेंट ऑर्बिटल है, यहाँ पे अटैक करेगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे बन जाएगा सी और यहाँ पे हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज। यहाँ पे दोनों इलेक्ट्रॉन लेकर के निकला है तो कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, कम हो गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ पे बन गया पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे क्या हुआ, ये यहाँ पे, यहाँ पे ये पॉजिटिव चार्ज हुआ। ये पॉजिटिव चार्ज जो है बेंजीन रिंग से क्या करेगा, रेजोनेंस करेगा। ये बेंजाइलिक पोजीशन है और इससे क्या हुआ, इसका स्टेबिलिटी बढ़ गया। इसका स्टेबिलिटी क्या हुआ, स्टेबिलिटी बढ़ गया। तो जब भी स्टेबिलिटी कार्बन का बढ़ेगा वहां पे क्या होगा, हाइड्राइड शिफ्ट होगा। ये जो हो रहा है क्यों हो रहा है, क्योंकि स्टेबिलिटी कार्बोकेटाइन का बढ़ रहा है। डिस्कस करते, अब हम डिस्कस क्या करते हैं, एक ऐसा सिचुएशन हो जिसमें क्या हो, मिथाइल ग्रुप भी हो, फेनाइल ग्रुप भी हो और हाइड्राइड ग्रुप भी, फेनाइल ग्रुप भी हो, मिथाइल ग्रुप भी हो और हाइड्राइड ग्रुप हो, तो उस केस में किसका शिफ्ट होगा, किसका माइग्रेशन होगा, कौन माइग्रेट, क्या है, फेनाइल है, यहाँ पे क्या है, सी एच थ्री है, यहाँ पे एच है और इसके नेक्स्ट बगल कार्बन के पास क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, मतलब ये कार्बोकेटाइन है। अब यहाँ पे H का माइग्रेशन होगा, सी एच थ्री का माइग्रेशन होगा या फेनाइल का माइग्रेशन होगा, यहाँ पे किसका माइग्रेशन होगा। तो इस केस में एक Migratory एप्टीट्यूड होता है। क्या होता है, Migratory aptitude, migratory, migratory aptitude. तो उसका ऑर्डर क्या होता है, H minus, उसके बाद फेनाइल आयन का, उसके बाद किसका होता है, मिथाइल का। इसका क्या होता है, ये ऑर्डर होता है। ये ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो यहाँ पे अटैक करेगा, इस ये जो इलेक्ट, ये यहाँ पे पी एच माइनस और ये सी एच थ्री माइनस में जो इलेक्ट, जिसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो, ज़्यादा हो, वो जाके यहाँ पे अटैक करेगा। तो H का जो साइज है ये छोटा है और इस पे नेगेटिव चार्ज है, तो यहाँ पे इसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है तो ये ज़्यादा इजीली डोनेट करेगा यहाँ पे कार्बन के पास। और ये क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, ये क्या है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। तो जो ग्रुप के पास क्या हो, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन रिच हो, जो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन, जिसका इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो, ज़्यादा हो, तो वो डोनेट करेगा अपना H plus को और उसका माइग्रेशन पहले होगा। तो H minus होगा, उसके बाद फेनाइल, फेनाइल क्या है, हाईली अनस्टेबल है। ये जो P है, ये फेनाइल जो है, ये जो आयन है ये हाईली अनस्टेबल है। क्या ये हाईली अनस्टेबल? तो क्या होगा यहाँ पे, इसके ये उस एच के बाद किसका शिफ्ट होगा, फेनाइल का, उसके बाद किसका होगा, मिथाइल का। तो अगर इस केस में, तो इस केस में किसका शिफ्ट होगा, तो यहाँ पे शिफ्ट होगा हाइड्राइड का। किसका शिफ्ट होगा, हाइड्राइड का। तो कार्बन यहाँ पे क्या होगा, ये एच माइनस के रूप में निकलेगा, ये एच माइनस के रूप में निकलेगा और ये यहाँ पे अटैक करेगा और यहाँ पे ये क्या बन जाएगा, ये प्लस, और यहाँ पे सी एच थ्री, यहाँ पे पी एच, और यहाँ पे क्या रहेगा, यहाँ पे सी एच थ्री। तो यहाँ पे क्या बन गया, एक बेंजाइलिक पोजीशन भी, ये बेंजाइलिक, बेंजाइलिक हुआ जो कि क्या करेगा, रेजोनेंस करेगा, और यहाँ बेंजाइलिक कार्बन बन, बेंजाइलिक पोजीशन होने की वजह से यहाँ पे क्या करेगा, ये रेजोनेंस भी होगा इसके साथ, और ये थ्री डिग्री कार्बोकेटायन है। कि कितना डिग्री है, थ्री डिग्री कार्बोकेटायन, तो ये बेटर कार्बोकेटायन है, तो रीअरेंजमेंट होगा, वाइड होगा, one two hydride shift, one two hydride shift, जो शिफ्ट करेगा उसी के नेम पे क्या है, जैसे वन टू हाइड्राइड आयन का शिफ्ट हो रहा है तो क्या बोलेंगे, one two hydride shift, one two methyl ion का शिफ्ट हो रहा है तो क्या बोलेंगे, one two methyl shift. Question देख लेते हैं इस बेस पे, इसके बेसिस पे कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यहाँ पे क्या है, सी एच थ्री है, सी एच है, यहाँ पे फेनाइल रिंग है, उसके बाद सी एच थ्री है, सी एच है, फेनाइल रिंग है, उसके बाद C H, C H three है, उसके बाद क्या है, उसके बाद सी एच टू है, उसके बाद सी एच टू प्लस। ये है क्या, ये कार्बोकेटायन है। दूसरा जो एग्जाम, दूसरा क्वेश्चन क्या है, दूसरा क्वेश्चन इसमें हाइड्राइड यहाँ पे शिफ्ट होगा, यहाँ पे क्या, कौन सा शिफ्ट होगा, तो यहाँ पे क्या होगा, हाइड्राइड शिफ्ट होगा। यहाँ पे, यहाँ पे हाइड्राइड शिफ्ट होगा तो यहाँ कार्बोकेटायन बनेगा, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे सी एच थ्री हो जाएगा, यहाँ पे कार्बोकेटायन बनेगा, यहाँ पे सी एच थ्री हो जाएगा। अब देख रहे हैं यहाँ पे टू डिग्री कार्बोकेटायन है, और यहाँ पे अगर ये हाइड्राइड शिफ्ट, यहाँ पे एक और हाइड्राइड शिफ्ट होता तो यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे टू थ्री डिग्री कार्बोकेटायन बनेगा, यहाँ पे क्या होगा, थ्री डिग्री कार्बोकेटायन। तो यहाँ से यहाँ भी क्या होगा, इससे यहाँ पे क्या हुआ, वन डिग्री, यहाँ पे वन डिग्री से टू डिग्री आया, तो टू डिग्री में ज़्यादा, ज़्यादा स्टेबिलिटी, टू डिग्री का स्टेबिलिटी ज़्यादा है, टू डिग्री से यहाँ पे थ्री डिग्री हुआ, और थ्री डिग्री से यहाँ पे आगे जा सकता है। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे भी थ्री डिग्री होगा, लेकिन यहाँ पे थ्री डिग्री होने के साथ साथ ये फेनाइल रिंग के साथ यहाँ पे क्या होगा, इसका, इसका यहाँ पे क्या होगा, ये रिंग में रेजोनेंस करेगा पॉजिटिव, इसका यहाँ पे फेनाइल बेंजाइलिक बेंजाइलिक होने की वजह से क्या होगा, इसका स्टेबिलिटी बढ़ जाएगा और ये यहाँ पे यहाँ तक यहाँ पे रीअरेंजमेंट होगा। तो जब रीअरेंजमेंट तब तक होगा जब तक उसका स्टेबिलिटी बढ़ते रहेगा। अगर शिफ्ट तब तक होगा जब तक कि उसका स्टेबिलिटी कार्बोकेटाइन का बढ़ते रहे। अगर कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी बढ़ रहा है तो वहाँ पे रीअरेंजमेंट और भी होगा, और भी उसमें रीअरेंजमेंट होगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, तीन बार रीअरेंजमेंट हुआ, यहाँ पे एक बार हुआ, फिर दो बार, फिर तीन बार, क्योंकि यहाँ पे बेंजाइलिक होने की वजह से यहाँ पे इसका स्टेबिलिटी बढ़ रहा है। अब एक और क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे बेंजीन है, बेंजीन और इसके साथ क्या लगा हुआ है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। तो क्या होगा, यहाँ पे रीअरेंजमेंट होगा, यहाँ पे भी रीअरेंजमेंट होगा, यहाँ पे भी क्या होगा, रीअरेंजमेंट होगा। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ पे जाएगा तो इसका हाइपर कंजुगेशन ज़्यादा बनेगा, यहाँ पे जाएगा तो ये क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे इसका रीअरेंजमेंट होगा, हाइड्राइड शिफ्ट होगा। यहाँ पे जो H जो है, H minus यहाँ पे आएगा और यहाँ पे क्या होगा, हाइड्राइड शिफ्ट होगा। हाइड्राइड शिफ्ट होने की वजह से यहाँ पे क्या हो, जो कार्बोकेटाइन बना वो रिंग होने की वजह से क्या होगा, बेंजाइलिक पोजीशन होने की वजह से इसका स्टेबिलिटी क्या होगा, बढ़ गया, इसका स्टेबिलिटी बढ़ गया। तो अगर कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी बढ़ रहा है, अगर कार्बोकेटाइन का स्टेबिलिटी बढ़ रहा है तो वो वहाँ पे रीअरेंजमेंट हाइड्राइड शिफ्ट होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट होगा। यहाँ पे क्या होगा, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, और ये चीज़ बनेगा। उसके बाद थर्ड देखते हैं, तो यहाँ पे क्या है, C H three, C H two, C H two, यहाँ पे सी एच टू और यहाँ पे क्या है, सी एच थ्री। तो अब यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज। तो क्या होगा, यहाँ से यहाँ जाएगा क्या, यहाँ से यहाँ पे रीअरेंजमेंट होगा इसका, इसका यहाँ से यहाँ रीअरेंजमेंट होगा, तो इसका रीअरेंजमेंट होगा। क्यों होगा इसका रीअरेंजमेंट, क्योंकि यहाँ पे यहाँ शिफ्ट होने के बाद, यहाँ पे शिफ्ट होने के बाद क्या होगा, इसका हाइपर कंजुगेशन क्या होगा, हाइपर कंजुगेशन पाँच गो हाइपर कंजुगेशन बनेगा। यहाँ पे इसमें क्या होगा, पाँच गो हाइपर कंजुगेशन बनने, बनने के वजह से इसमें हाइपर कंजुगेशन ज़्यादा हो रहा है, तो इसका स्टेबिलिटी बढ़ रहा है, तो यहाँ पे वन टू हाइड्राइड शिफ्ट होगा, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट इसमें भी पॉसिबल है। एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत अच्छा एग्जाम, एक और इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल लेते हैं। तो इस तरह का कोई कंपाउंड है, और यहाँ पे इसका पॉजिटिव चार्ज है, ये कार्बोकेटायन है टू डिग्री, तो यहाँ से यहाँ पे इसका हाइपर कंजुगेशन ज़्यादा होने के बावजूद भी इसका रीअरेंजमेंट होगा, वन टू हाइड्राइड शिफ्ट होगा। यहाँ पे जो हाइड्राइड है ये यहाँ पे जाएगा और यहाँ पे कार्बोकेटायन बनेगा। तो यहाँ पे हाइड्राइड शिफ्ट क्यों पॉसिबल है, क्योंकि यहाँ पे क्या बन रहा है, साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल कार्बोकेटायन। क्या बन रहा है यहाँ पे, साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल कार्बोकेटायन। और ये साइक्लोप्रोपाइल जो मिथाइल कार्बोकेटायन होता है, ये साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल कार्बोकेटायन, इसका जो स्टेबिलिटी है बहुत बहुत ये क्या है, हाईली स्टेबल है। ये क्या है, हाईली स्टेबल, इससे कोई ज़्यादा स्टेबल नहीं है। कार्बोकेटायन का स्टेबिलिटी में सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन का है, ये है, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, डांसिंग रेजोनेंस का कंसेप्ट है। यहाँ पे क्या हो रहा है, इसका डांसिंग रेजोनेंस होगा, हो रहा है, इसलिए क्या है, इसका स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा है। तो इसके वजह से यहाँ पे रीअरेंजमेंट होगा, क्योंकि अगर कभी भी कार्बोकेटायन का स्टेबिलिटी बढ़ रहा है तो वहाँ पे हाइड्राइड शिफ्ट या मिथाइल शिफ्ट या फेनाइल शिफ्ट होगा। अगर उसका फिनाइल शिफ्ट हाइड्राइड शिफ्ट हो रहा है और वहाँ पे उसका स्टेबिलिटी नहीं बढ़ रहा है, हाइड्राइड शिफ्ट, मिथाइल शिफ्ट और फेनाइल शिफ्ट नहीं होगा। अगर स्टेबिलिटी बढ़ रहा है तब वहाँ पे क्या होगा, हाइड्राइड शिफ्ट, फेनाइल शिफ्ट और मिथाइल शिफ्ट का पॉसिबिलिटी है। तो इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है एटीट्यूड ऑफ, um, हाइड्राइड और हाइड्राइड और फिनाइल और मिथाइल में। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करें।